आज मैं आपको ब्लेंडिंग स्टंप घर पर कैसे बनाये हो शिखाने वाला हूँ ब्लेंडिंग स्टंप बनाने के लिए आपको तीन चीजों की जरुरत है पेले आपको एक पेपर चाहिए फिर पॉलिश पेपर फिर ब्लेड की इन तीन चीजों से आप ब्लेंडिंग स्टंप घर पर ही बना सकते हैं मैं पेज को जिस तरह से कर रहा हूँ आपको भी उस तरह से कर लेना है पेज को काटने के लिए कि अगाइब लिए प्रेक आपको आपको इस दापको ब्सक्राइब ब्सक्ष्ट साथ और ब्सक्राइब यह ज ढूँते का मैं आपको अगॉरी नचीजों से कापको वाद वसे अपनी दोंग लूंग जो सिक ताइट कर लेन, ताइट करें, फिर, जाइट करें, ताइट करें, पिर, टेप लगाए पेपर को दोनों तरीके से काटे को पेपर को बेंड़ को अवाए प्याप रगाए बदाए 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 झाल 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 ब्लेड से उपर उपर का हिस्सा काटे फिर पॉलिश पेपर पर पेपर को गिसे झाल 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 अब चेक करते हैं ब्लेंडिंग स्टम के से काम करता है। ब्लेंडिंग स्टम के से काम करता है।